नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं ग्रैंड Dharma Sanmarg. utpannaEkadshi के दिन श्री हरि की अगर आप विधि विधान से आराधना करते हैं तो मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। वैसे तो एकादशी हर महीने में दो बार आती है, कृष्ण पक्ष की एकादशी और शुक्ल पक्ष की एकादशी। इस बार जो utpannaEkadshi है 11 दिसंबर को मनाई जाएगी और utpannaEkadshi इस बार हालांकि दो दिन मनाई जा रही है, 10 दिसंबर को और जो समर्थों के लिए है utpannaEkadshi मनाएंगे और 11 दिसंबर को वैष्णव लोग utpannaEkadshi मनाएंगे। पंचदेवों की उपासना करने वालों को समर्थ कहते हैं, जहां पर शिव जी की भी आराधना होती है, गणेश जी की आराधना होती है, भगवती की आराधना होती है और भगवान विष्णु के जो उपासक हैं वो वैष्णव होते हैं। तो utpannaEkadshi के दिन विशेष उपाय किए जाते हैं, क्योंकि इस दिन माना जाता है अपनी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए अगर आप छोटा सा प्रयोग करें तो आपकी समस्त इच्छा श्री हरि पूरी करते हैं। क्योंकि 11 दिसंबर शुक्रवार की सुबह पाँच बजकर पंद्रह मिनट से सुबह छः बजकर पाँच मिनट तक पूजा का शुभ मुहूर्त है और संध्या की पूजा का मुहूर्त है 11 दिसंबर शुक्रवार की शाम पाँच बजकर तैंतालीस मिनट से शाम सात बजकर तीन मिनट तक और पारण का समय रहेगा 12 दिसंबर शनिवार की सुबह छः बजकर अंठावन मिनट से सुबह सात बजकर दो मिनट के बीच। वैसे तो त्रयोदशी तिथि 10 बजे तक है, तो आप इस बीच कर सकते हैं। तो नित्य कर्मों से निवृत्त होकर व्रत का संकल्प लें, फिर धूप दीप नैवेद्य वगैरह से आप श्रीहरि की आराधना करें। रात के समय इस दिन विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए शाम के समय विशेष उपाय किए जाते हैं। हालांकि दीप दान करने का भी विधान है और जब व्रत समापन हो जाए तब श्रीहरि से गलती क्षमा करने की प्रार्थना करें। जैसा कि एक छोटी सी कथा में आती है कि स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को सुनाई थी। कथा कुछ इस प्रकार है कि सतयुग में एक राक्षस था जिसका नाम मुर था। वह इतना शक्तिशाली था कि अपनी शक्ति से स्वर्ग पर विजय हासिल की। ऐसे में इंद्रदेव ने श्रीहरि से मदद मांगी तो भगवान विष्णु मुर दैत्य के साथ युद्ध करने लगे। यह युद्ध कई वर्षों तक चला। अंत में विष्णु जी को नींद आने लगी और वे बद्रिकाश्रम में हेमवती नामक गुफा में विश्राम करने चले गए। भगवान विष्णु के पीछे पीछे मुर भी पहुंचा। जैसे ही वो विष्णु जी को मारने के लिए आगे बढ़ा तो अंदर से श्रीहरि के अंदर से एक कन्या निकली जिसमें मुर से युद्ध किया और दोनों के बीच घमासान युद्ध हुआ। उस कन्या ने मुर का सिर धड़ से अलग कर दिया। इससे भ-, इसके बाद भगवान विष्णु का नींद टूट गया और वो अचंभित रह गए। विष्णु जी को कन्या से।
विस्तार पूर्वक पूरी घटना बताई। तब यह सब जानने के बाद भगवान विष्णु ने कन्या को वरदान मांगने को कहा। कन्या ने भगवान विष्णु से वरदान मांगा कि अगर कोई व्यक्ति मेरा व्रत करेगा तो उसके सभी पाप नष्ट हो जाएँगे, साथ ही उस व्यक्ति व्यक्ति को वैकुंठ लोक की प्राप्ति होगी। और भगवान विष्णु ने उस कन्या का नाम एकादशी रखा और तभी से इस एकादशी को व्रत करने का विधान शुरू हो गया। ऐसा माना जाता है कि अगर आप 24 एकादशियों को कोई भी एकादशी नहीं करते हैं, लेकिन अगर उत्पन्ना एकादशी का व्रत रखते हैं तो आपके जीवन की समस्त परेशानी समाप्त हो जाती है। इस दिन तुलसी के विशेष प्रयोग किए जाते हैं। तो आज हम आपके साथ तुलसी के विशेष प्रयोग की बातें करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, हमारे हिंदू धर्म में तुलसी का पौधा सिर्फ आपके भाग्य को ही नहीं चमकाता, बल्कि पूजा पाठ भी करते हैं, वास्तु को भी ठीक करता है और तुलसी को भगवान विष्णु की प्रिया माना जाता है। हमेशा ही तुलसी भगवान श्री हरि के सिर पर रहती हैं। जो व्यक्ति हर रोज तुलसी का सेवन करता है उनका स्वास्थ्य तो अच्छा होता है, लेकिन बहुत सारे ग्रह भी कंट्रोल में आ जाते हैं। अगर हम तंत्र शास्त्र की बात करें तो तुलसी के कुछ उपाय अगर आप विशेष दिनों में करें तो आपकी किस्मत चमक जाती है, घर में सुख शांति आता है, सौभाग्य बढ़ता है। तो आइए छोटा सा प्रयोग करेंगे। देखिए, तुलसी का जो मंजरी होता है, अगर हम तंत्र की बात करें तो ये मंगल से जुड़ा है और इसीलिए तुलसी का विशेष प्रयोग करने से विशेष मनोकामनाएं पूर्ण होती है। माना जाता है अगर आप व्यापार आपका अच्छा नहीं चल रहा तो utpannaEkadshi के दिन छोटा सा प्रयोग करें, आपका व्यापार चलने लगेगा। क्या करेंगे, कम से कम 11 तुलसी के पत्ते किसी पानी में, लोटे में पानी ले लें, उसमें रख दें। फिर इस पानी को तुलसी के पत्ते निकाल कर आप कहीं भी मिट्टी में दबा दें और इस पानी को अपने जहाँ भी कारखाना है, फैक्ट्री है, दुकान है, व्यापार स्थल है, वहाँ पर छिड़क दें। ऐसा करने से व्यापार में जो निगेटिविटी है, जो आपकी मंदी चल रही है, वो दूर हो जाएगी और इसकी ऊर्जा चारों ओर फैलेगी और भाग्य भी साथ देने लगेगा। वैसे तो एक सिंपल सा उपाय इस दिन किया जाता है। अगर हम चूँकि तुलसी के मंजरी को या तुलसी के वृक्ष को मंगल ग्रह से जोड़कर देखते हैं, तो ऐसे में अगर आप इस utpannaEkadshi के दिन तुलसी का दो पत्ता अपने पर्स में श्री हरि के चरणों में अर्पित करने के बाद रखते हैं या अपने धन के स्थान पर रखते हैं, तो ये आपके जीवन में धन को आकर्षित करता है। तो दो तुलसी का पत्ता इस दिन आपके जीवन के बहुत सारे जो मोड़ हैं उसको बेहतर कर देता है। माना जाता है कि अगर utpannaEkadshi के दिन आप जहाँ खाना बनाते हैं, आपके घर में आटे का डब्बा है, उसमें कम से कम दो हल्का सा सूखा हुआ तुलसी का पत्ता अगर आप रख दें और उसी से आप आटा बनाइए, रोटियां बनाइए। अगर आटा गूंथते समय तुलसी का पत्ता आ जाए तो कोई बात नहीं, उसको संभाल कर आप फिर से डब्बे में डाल दें। अगर गीला हो गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको खा सकते हैं। ऐसा करने से आपके जीवन की बहुत सारी परेशानी समाप्त हो जाती है।
चूँकि उत्पन्ना एकादशी के दिन श्री हरि की आराधना होगी तो तुलसी जी की भी विशेष पूजा की जाएगी। क्या करेंगे? सुबह सुबह स्नान वगैरह करके जब आप तुलसी में जल अर्पित करेंगे तो लोटे में आप जल के साथ एक चम्मच दूध डाल दीजिए। अगर आपके घर में दूध नहीं है तो आप एक चुटकी हल्दी डालकर तुलसी में जल अर्पित कीजिएगा। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख शांति आता है और समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। कई बार घर में लगता है जैसे ऊपरी बाधा, नज़र दोष से आप परेशान हो जाते हैं। अब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करें। इस उत्पन्ना एकादशी की शाम तुलसी के दो पत्ते ले लें, दो काली मिर्च ले लें अपने हाथ में, फिर अपने घर में पूरे चारों तरफ घूमें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र बोलते हुए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। और इसके बाद आप ये जो आपने तुलसी पत्ता काली मिर्च लिया है, इसको अपने घर से बाहर कहीं भी साइड में अच्छे जगह, पवित्र जगह में डाल दीजिए। माना जाता है ये नेगेटिव ऊर्जाओं को बाहर कर देता है और आपके घर को खूबसूरत सुकून भरा बनाए रखता है। तो ये ऊपरी बाधाओं से मुक्ति पाने का छोटा सा प्रयोग है। घर परिवार में अगर आप चाहते हैं शांति बने रहे, सुख शांति कायम रहे, तो अपने घर की रसोई में दो चार तुलसी के पत्ते रैक में या कहीं भी साइड में अच्छे से रख दें इस उत्पन्ना एकादशी के दिन। वैसे एकादशी तिथि को आपकी जानकारी के लिए बता दें, तुलसी के पत्ते नहीं तोड़े जाते, इसलिए आप अगर नहीं तोड़ पाए हैं तो वृक्ष के नीचे पड़े हुए होंगे, दो चार पत्ते उठाकर धोकर यूज कर सकते हैं। और एक बात हमेशा याद रखिए, जब तक तुलसी के पत्ते मत तोड़िएगा। जब भी तोड़े सुबह स्नान वगैरह करके, बिना नहाए अगर तोड़ आपने तोड़ा है तुलसी का पत्ता तो वो भगवान स्वीकार नहीं करते, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर तुलसी का पत्ता नहाने के पानी में डालकर उत्पन्ना एकादशी के दिन आप नहाते हैं, पूरे घर परिवार के, या आप चाहें तो पानी की टंकी में भी डाल सकते हैं, आपके घर परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम रहता है। और उत्पन्ना एकादशी के दिन चूँकि विजय प्राप्ति का दिन है, देवी एकादशी का दिन है, इसलिए आपकी समस्त इच्छाएं वो बहुत आसानी से बहुत जल्दी पूरी कर देती हैं। कई बार क्या होता है, आप जॉब करते हैं, अब यहाँ पर नौकरी जाने का डर रहता है, प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, तब एक छोटा सा प्रयोग आप इस उत्पन्ना एकादशी के दिन करें। एक पीले रंग का कपड़ा ले लें और उसमें तुलसी की मंजरी में, आपने आपके घर में होगा तो आपने देखा होगा मंजरी आ गई है, सूख भी रही है, तो हल्का सा सूखा हुआ जो मंजरी है उसको तोड़ लीजिएगा, उसमें से सोलह बीज निकाल के रख लें। सोलह बीज याद रखिए, एकदम छोटा छोटा बीज होता है, बहुत छोटा। तो उस बीज को अच्छे से आप ही करके पीले कपड़े में अच्छे से लाल धागे से, मौली धागे से बांध लें। अब इसको आप चाहें तो सफ़ेद कपड़ा भी ले सकते हैं। अब इसको आप उत्पन्ना एकादशी के दिन ये प्रयोग करके भगवान के विष्णु के चरणों में रख दें। अगले दिन इसको आप अपने ऑफिस में किसी भी मिट्टी के गमले में या कहीं पर मिट्टी है तो वहाँ पर आप दबा दीजिएगा। यकीन मानिए आपकी जो नौकरी जाने का डर है, नौकरी में कोई परेशानी है तो वो समाप्त हो जाएगी और आप बेझिझक अपने तमाम कार्यों को भलीभांति कर पाएंगे। तो इस दिन तुलसी में आप उम्मीद है जरूर डालेंगे हल्दी मिला हुआ जल या दूध दूध मिला हुआ जल। इससे आपकी तुलसी भी हरी भरी रहेगी और भगवान श्री हरि के चरणों का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।